हाई गाईज कैसे हो आप लोग आप कुमार मुदुकर और आप देख रहे हैं के अम लर्निंग चैनल और आज मैं आपको बता दो कि आज का जो टॉपिक है वो इंडियन पॉलिटी के उपर है और इंडियन पॉलिटी का जो पहला लेशन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं प् इंडियन प्रियंबल के बारे में वो सारे पॉइंट को कभर करने वाला हूं जो आपके एक्जामनेशन के पॉइंट अभीउ से मेंस की पॉइंट अभीउ से इंपॉर्टेंट होगा तो आप लोग अगर हमारे केम लर्निंग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्रियंबल में सबसे पहले हम आप सब तो भी एक्जाम की त्यारी करते हैं हमें इस बात का हमेशा इस बात का पता होना चाहिए कि हमारा प्रियंबल क्या कहता है और हमारा प्रियंबल क्या है तो हमें प्रियंबल याद हो जाना चाहिए तो मैं आपको याद करने के पॉइ Democratic Republic and to secure all its citizens, we the people of India, मतलब हम सब इंडिया के जो लोग हैं, कसम खाते हैं कि इंडिया को क्या बनाएंगे, Sovereign बनाएंगे, Socialist बनाएंगे, Secular बनाएंगे, Democratic बनाएंगे, Republic बनाएंगे, और ये सारे चीज हम अपने citizens के बीच में secure करेंगे, और secure करने में क्या है, पहला है justice, justice में कौन-कौन सा, social justice, economic justice, and political justice, दूसरा है liberty, liberty of what, liberty of thought, expression, belief, faith, and worship, थर्ड पॉइंट है equality, अब देखते होंगे equality के regarding बहुत सारे articles भी हमारे इंडियन कोंस्टिशन में, equality of status and of opportunity, right, and to promote among them all, fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation, correct, in our constituent assembly, this 26th, याद रखेगा, this 26th day of November 1949, 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact, and give to ourselves this constitution, correct, तो यहाँ पर देखेगा कि मतलब क्या हुआ, यह प्रियम्बल जो है, प्रियम्बल क्या है, mirror of the constitution, introduction to the constitution, and this preamble is the philosophy of our constitution, अब को पता होगा कि प्रियम्बल में कुछ significant points मैं discuss कर देता हूँ आपको, कि यह देखेगा, red color से मैंने दिखाया, socialist and secular, यह बाद में add किया गया है, constitutional amendment के दोरा, अब क्या बता सकते है, constitutional amendment कौन सा हुआ था, तो यह constitutional amendment 42nd था, 42nd constitutional amendment, जिसे हम semi-constitution के तौर पे भी जानते हैं, और यही constitutional amendment है, जो प्रियम्बल में भी कुछ amendment किया है, changes लाया था, amendment है, प्रियम्बल में, correct, तो इस constitutional amendment के दोरा, दो terms add किया गया है, socialist and secular, ठीक है, फिर आप देखेगा, यह के और red color में है, मैंने दिखाया है, integrity, तो आप देखेगा, तीसरा टर्म जो प्रियम्बल में 42nd constitutional amendment के दोरा add किया गया, वो है integrity, पहले था individual and the unity of the nation, लेकिन बाद में integrity को add कर दिया गया, 42nd constitutional amendment, तो यह red color में ध्यान लखेगा, 42nd constitutional amendment के दोरा add किया गया, और हमारे constitution में सिर्फ और सिर्फ एक ही amendment हुआ है, अभी तक, correct, और बाकी सारे जो है philosophies हैं, जो कि आप detail में जब हम mains के point अभी से परेंगे, तब discuss करेंगे, अब यहाँ पर ध्यान रखेगा कि secure करना होता है, जो citizens वो क्या-क्या है, तो चार चीज़ है, justice, liberty, equality and fraternity, और फर्दर आपसे पूछा जा सकता है कि justice जो है, वो कितने तरह का provide कर रहा है हमारे इंडिन constitution में, तो justice, social and economical and political, correct, फिर liberty में कौन-कौन सा है, तो thought का है, मतलब हम जो thought रखते हैं, expression जो express करते हैं, जो हमारा belief है, faith है, worship है, यह इस पांच तरह के हैं, equality में दो तरह के चीज़ पर ध्यान दिया गया है, status and opportunity, equal opportunity मिलना चाहिए, am I right, और वही चीज़ promote करना है, क्या promote करना है, तो fraternity, भाई चारा जिसको बोलते हैं, तो individual के बीच में, जो individual का dignity होता है, वो भी assured होना चाहिए, साथ में, पूरे country, अपने country का, इंडिया का, unity के साथ में, उसकी integrity भी भंग नहीं होनी चाहिए, और यह सारे philosophies हैं, sovereign, socialist, secular, democratic, republic, यह सारे philosophies हैं, उसके अंतरगत, यह सारे objectives हैं, और हमारे constituent assembly के द्वारा, 26 नमबर 1949 को, यह constitution को adopt किया गया, इनेक्ट किया गया और गीब किया गया, इसका मतलब क्या हुआ, कि we the people of India, आप देखिए का पहले term में ही लिखा हुआ है, we the people of India, मतलब यह लोगों के द्वारा ही adopt किया गया है, लोगों के द्वारा ही लागू किया गया है, और लोगों को ही दिया गया, मतलब हम लोगों ने ही से अडॉप्ट किया हम लोगों ने ही से चालू किया और हम लोगों ने ही खुद को दिया clear इसलिए यहां लिखा हुआ है adopt enact and give और we the people मतलब people यहां पे हम सारे लोग हैं इसलिए कहा जाता है source of the power of the constitution or the whole India is the people right हम सब source of power है next में देखें यह प्रियंबल जो हमारे constitution का यह modified version of objective resolution है आपको याद होगा objective resolution जब constituent assembly का निर्मान हुआ था तो हमारे जवाल नेता मतलब हमारे जो प्रमुक्ष नेता थे पंडित जवालल नेरू उनके दोरा draft किया गया था और put up किया गया था राइट और उनका objective resolution जो constituent assembly में put up गया था 13 दिसंबर मतलब आपको याद होगा 9 11 13 है ना पहला sitting 9 को दूसरा sitting 9 11 को फिर तीसरा sitting 13 को तो 13 दिसंबर 1946 को constituent assembly के दोरा यह objective resolution put up किया गया था जवालल नेरू के दोरा correct और यही objective resolution का modified version है हमारा preamble इतम ध्यान रखेगा प्रियंबल जो है हमारे इंडियन constitution का first part माना जाता है इस पर भी एक विबाद हुआ था कि क्या प्रियंबल हमारे constitution का पार्ट है या नहीं है तो finally आज के रेट में मैं आपको बता दूँ कि constitutional amendment हो या Supreme Court का latest judgment के आधार पे हम preamble is the part of the constitution एकदम याद कर लिजेगा राइट and preamble the part of the constitution जिसकों की part मान लिया गया राइट और आपको पता है जो पहला part है हमारे constitution का वही सबसे बाद में पास किया गया हमारे constitution assembly में क्यों क्योंकि प्रियंबल जो है हमारे objective को शो करता है हमारे philosophies को सो करता है तो constitution के सारे provisions को in harmonious relationship में रखने के लिए मतलब मतलब क्या होता harmonious हो मतलब compliance हो जो objective में हो वही resolution या act sorry articles में दिया है provisions में दिया गया इस continuity को कायम रखने के लिए preamble को last में पास किया गया right so preamble is our philosophy किसका philosophy था आपर constitution 42nd constitutional amendment पहला बार और लास्ट बार अभी तक हुआ है मतलब एक ही बार amendment हुआ है जिसके अधार पर तीन word add किया गया जो कि पहले बता चुका हूँ socialist secular and integrity right अब यहां पर देखे salient features के तौर पर जो कि means के point of view से भी आयद रखना और PT के point of view से तो पहला देखे source of power जो कि पहले में बताया कि यह जो बताता है source of power के बारें बताता है क्योंकि वी लिखा हुआ we the people of India adopt enact and give यह तीन terms last में दिया गया मतलब source of power क्या है people दूसरा है nature of the state our state तो क्या बतायता है nature हमारा state कैसा होगा sovereign होगा right फिर socialist होगा समाजी जिसको बोलते हैं उसको secular धर्मिर पेक्स democratic परजातांत्रिक republic राजतंत्रि जिसको बोलते हैं तो sovereign socialist secular democratic republic यह सारे हमारे state के nature शोग करते है right objective में आप देखेगा यह सारे चींक्लूड है sovereign भी होना चाहिए socialist भी होना चाहिए secular भी होना चाहिए democratic भी रिपाब्लिक भी और उसके साथ में सिक्योर करने के लिए justice liberty equality and sovereignty आपने देखा justice में तीन था liberty में दो था equality में दो था fraternity में भी दो था unity and integrity भी है so final goal is welfare of the state and egalitarian society egalitarian मतलब equal society सब लोग बराबर होंगे इसलिए देखेगा article 14 क्या हो तो equality of the equality before the law and equal protection of the law article 14 में लिखा हुआ है न तो egalitarian society मतलब सब लोग बराबर होंगे फिर आर्टिकल 39 जब परहेंगे तो हाँ देखेगा कि economical status को equal बनाने के लिए भी state government को power कि इंपाबर किया गया है कि कुछ step लिया जा सकता है राइट फिर features में आप दिखेगा हमारे प्रियंबल को बतन प्रियंबल से इंफोर्मेशन पता लगता है कि हमारे constitution कब adopt किया गया कब enact किया गया और people को हमारे देश को दिया गया राइट यह कौन सा डेट है 26 नमंबर 1949 ठीक है तो एक चीज और बता दूं कि प्रियंबल जो है ना ही source of power है हमारे administrative officers के लिए या हमारे constitution set up के लिए या constitutional post के लिए राइट ना ही source of power है और ना ही किसी के power को यह प्रोहिवीद करता है मतलब restriction भी नहीं लगाता है हमारे प्रियंबल लेकिन जब-जब किसी भी constitutional provision में किसी भी तरह का confusion होता है या double meaning होता है या interpretation more than one meaning होता है तो वहां पे प्रियंबल का सहायता लिया जाता है राइट तो मतलब variable there is ambiguity मतलब double meaning निकल रहा है constitutional provision का more than one meaning निकल रहा interference interpretation जो है अलग-अलग है आपकी एक particular article को कुछ और interpret कर रहा हो दूसरा कोई और कर रहा है तो इससे case में अगर confusion है then preamble will be taken into account to get the proper meaning of the article right next point important है देखे प्रियंबल is non-justiciable non-justiciable मतलब the provisions of the preamble cannot be enforced before the court right तो मतलब क्या हुआ supreme court में यह court में preamble की कोई भी provisions को अगर violate होते हुए हम लोग देखते हैं तो हम लोग court approach नहीं कर सकते हैं इसको implement करने के लिए लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि प्रियंबल में बहुत सारे ऐसे philosophies यह terms है जिसको हमारे constitution में basic structure मान लियागा है supreme court के अधार पे तो जैसे sovereignty है socialist है secular है यह सब ऐसे terms हैं जो क्या मान लिया गया है basic structure आपको पता होगा कि केसवानन भारती केस में क्या हुआ था एक doctrine लाए गया था philosophy लाए गया principle लाए गया कि amendment can be done to the any part of the constitution but basic structure should not be violated राइट मतलब क्या हुआ पार्लियमेंट को पूरा पाबर देजिया कि constitution के किसी भी provisions को आप touch कीजिए cut कीजिए paste कीजिए alter कीजिए लेकिन that will be the subject to the doctrine of basic structure राइट तो हमारे PML में बहुत सारे parts हैं या terms हैं जो basic structure हैं तो ultimately अगर violate होगा तो क्या होगा Supreme Court automatically active हो जाएगी या उसको struck down कर देगे correct अब कुछ important quotation जो हमारे PML के बारे में है जो पूछा भी जा सकता है और पूछा भी जाता है right तो देखिए PML as the identity card of the constitution N. A. Palkhi वाला के द्वारा कहा गया है कि PML क्या है वाई तो हमारे constitution का एक identity card है आपको पता है ना identity card क्या होता है कि हमें government job करते हैं या private job करते हैं या school जाते हैं college आते हैं हमारे identity के लिए identity card है जिसको देख के बताया जाता है कि अच्छा मैं वही आदमियों तो serially अज similarly पिरियम्बल भी एक identity card है जो यह सो करता है कि जो पिरियम्बल में दिया गया है उसी का detailed provisions हमारे इंडियन constitution में हैं correct फिर next point में देखे के मुंसी जो कोई constitutional assembly के समय में भी थे the preamble is the horoscope of our sovereign democratic republic चुकि गया मुंसी के समय में socialist और secular term नहीं था तो उन्होंने यह add नहीं किया लेकिन आज के date में आप add कर सकते हैं इस पिरियम्बल is the horoscope of our sovereign socialist secular democratic republic गया मुंसी correct next term है Ernest Barker के द्वारा जो इंगलिस constitutional expert है थे उन्होंने बोला प्रियम्बल क्या है वाई तो हमारे constitution का key note मतब प्रियम्बल किसको कहा जाता है प्रियम्बल is the key note to the constitution मतब एक ऐसा note है जिसके अधार पे हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि हमारा constitution क्या है प्रियम्बल is the mirror of the constitution मतलब यह आप देखेगा लग लग बुक में पढ़ेगा तो यह लिखा हो प्रियम्बल क्या है जिसके अधार पर हम अनुमान लगा सकते हैं कि हमारा constitution कैसा है क्या provisions दिया गया है क्या objective है और क्या welfare के लिए प्रोच है क्या initiatives लिए गया और उसके बाद बेदर प्रियम्बल इस पार्ट अब दे constitution or not तो पहले मैं आपको बता चुका हूं कि यहां पर वेरिवेरी का case हुआ था 1960 में जहां supreme court ने बोला था प्रियम्बल इस नौट पार्ट अब दे सुप्रियम कोर्ट ने बताया कि प्रियम्बल इस पार्ट अब दा constitution यह पहले मैं बता चुका हूं जहां पर डॉक्ट्राइन आप बेसिक स्ट्रक्टर के बाद प्रोपाउंड किया गया डिस्ट भी किया गया और वहीं आपको प्रियम्बल के बारे में एक प्रोपर आइडिया मिला होगा और आपके प्रियम्बल यह जो है आपके प्रियम्बल के त्यारी चल रही है मैंस के त्यारी चल रही हो दोनों को पॉइंटे वीडियो आपके लिए यूटिलिटी वाला है यूटिलाइज होगा प्रोपर रहेगा कीप वाचिंग और आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए अपने दोस्तों के बीक में शेयर किजिए और कभी भी किसी भी तरह कोई प्रोप्लम हो तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट डालिए और मैं आपको वह कॉंसेप्ट किलियर करूंगा अधर्वाइस यू कन अलसो रीच मी थ्रू सोचल मीडिया लाइक वाट्सअप टेलिग्राम चैनल जो भी डिजर्व करके मैंने चला है और एक बीपीसी प्रिप्रेशन करके मेरा फेस्बुक पेज है जहां पर आप जोइन कर सकते हैं थैंक यू